CBI ने शनिवार को दिल्ली में एक बड़े बच्चा चोर ग्यान का परदाफाश किया है इस मामले में सनलिप साथ लोगों को CBI की टीम ने गिरफतार भी किया है ये ग्यान चोरी किये गए बच्चो को सोशल मीडिया पर विज्यापन के माध्यम से निसंतान माता पिता को बेचते थे CBI के अधिकारी ने बताया कि हमें इनपुट मिले थे इसी आधार पर हमारी टीम ने हरियारा और दिल्ली के साथ ठिकानों पर सर्च ओपरेशन चलाया था इस ओपरेशन में हमें एक देड दिन तो दूसरा पंदरा दिन के दो नवजात मिले यह गिरों इन्हें बेचने की फिराक में था जिन साथ आरोपियों को CBI ने गिरफतार किया है उनकी पहचान सोनीपत के नीरज, दिल्ली के पश्चिम विहार की इंदू, पटेल नगर का असलम, तनहया नगर की पूजा कश्य, मालविय नगर की अंजली, तविता और के तोर पर हुई है, अकरे गए आरोपियों से शुरुआती पूछताच में पता चला है कि यहां लोग बच्चों को बेचने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया करते थे, आम तोर पर ये फेस्बुक पेज, वाटसेप ग्रूप जैसे सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म पर विज्यापन देकर गोध लेने वाले इच्छुक नहसंतान दमपतियों से संपर्क किया करते थे, अधिकारी ने बताया कि ये वास्तविक माता पिता और सरोगेत माताओं से भी बच्चा खरीद कर नहसंतान दमपतियों को बेचा करते थे, एक नवजात की कीमत 4-6 लाक आमत किये गए हैं, आपको बादे कि छापे मारी की शुरुआत शुक्रुवाज शाम करीब 6 बजे से केशवकुरम इलाके से की गई, जो शनिवार को भी जारी रही, सूत्रों का कहना है कि छापे मारी पूरी होने के बाद ही यह साफ हो सकेगा कि आखिर बच्चों की तसकर और उनके करमचारी भी शामिल हो सकते हैं, जहां पैदा हुए बच्चों की अदलाब दली भी की जाती हो, मामले में अभी CBI द्वारा पकरे गए, संदिंध नोबो से पूछ ताच की जा रही है, जिनके आधार पर CBI आगे छापे मारी कर रही है, बुंकिन है कि बच्चा चोड़ी, पच्चों की अदलाब दली और बच्चों को बेचने का कोई बड़ा गैंग न निकल जाए, अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं, तो हमारे पेज को लाइक करें